दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सस्क्राइब करें, गंटे को दबाएं, ओल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए क्या आपके मोबाइल में, जब आप कोल पर किसी से बात करते हैं, यहां अचाना किसी का कोल आ जाता है, तो उस इस्तिति में आपका जो मोबाइल है, उसमें इंटरनेट डेटा चलना बंदो जाता है, नेट नहीं चल रहा है, यह प्रोब्लम काफी विक्तियों को फेस करने को मिलती है या तो वो कुछ काम करते रहेते हैं उस समय किसी का फोन आ जाए तो उस इस्तिति में उनके फोन के अंदर इंटरेट शलना बंद हो जाता है डूरिंग कॉल के टाइम पर आपका मोवाल में इंटरेट शलना बंद हो जाता है आप इस प्रोब्लम से काफी समय से सब्सक्राइब नहीं करा तो यार प्लीज जेनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइगन से ओर जडरू करें तो आईए देखते हैं आज की वीडियो इसके लिए सबसे पर आपको जाना है मोवाईल की सेटिंग पर आप जैसे ही जाहेंगे सेटिंग के अंदर इस टाइब से यहां रोमिंग डेटा आप ओन कर लें 5G को लिंग को ओन कर लें यहां पर और यह सिम 1 सिम 2 में यह ओन कर लें इसके बाद में यूज 5G नेटवर्क कोल वेरेवर पॉसिबर तो आपको यह 5G जो नेटवर्क है वह हो यहां से चलता रहेगा आपको एक काम क्या क का audio यहां पर आता है यह सिमails इस पर आपको क्लिक करना है और यहां एकॉप्षिन में देखने को मिलता है यह वाला यह ओप्सन क्या है mobile-switching data यानि स्विच अनादर सिम मोबाइल डेटा अगर आपके पास कोल आ जाती है किसी की कोई सीवी टाइप के तो फोन में ओट्रमेटिक सिप्ट हो जाएगा ताकि आपकी प्रोब्लम यहां से फिक्स हो जाए more setting पर जाएंगे और यहां से dual sim आप ओन कर लें यहां से और इसके बाद में sim securities पर आप जाएं और यहां से लोग लगाना चाहें तो लगा सकते हैं तरवाइस कोई जरूरी नहीं है पर दोस्तों है कि यह option है कि data switching and backup calling कोलिंग के टाइम पर यह वाला जो option अगर आप activate कर लेते हैं तो call के समय आपका internet चलेगा और आपका internet बन दोने की जो problem है वो fix हो जाएगी इस तरीके से दोस्तों आप अपने problem को सही और अच्छे तरीके से follow करें और आपकी problem fix हो जाएगी I hope guys अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो और अच्छी लगी हो तो please video को like and share जरू करें चैनल को subscribe जरू करें यह वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद thank you for watching this video